Hello everyone, this is chapter 7, Civilizing the Native, Educating the Nation, uh, from history. Okay, इससे पहले अभी तक हमने पढ़ा था कि अंग्रेज जो है वो शिक्षा को किस तरीके से देखते थे। अब हम यहाँ पढ़ेंगे कि Graves error of the East, यानी कि जो मिस्टेक्स रही थी, ठीक है, जो मिस्टेक्स पकड़ आई थी ईस्ट में, वो किस टाइप की थी, क्या था वो एरर, ठीक है। तो इनको जानने से पहले हम समझते हैं यहाँ पर ये कुछ ग्लॉसरी वर्ड्स दिए हुए हैं। Orientalist, okay, those with a scholarly knowledge of the language and cultural of Asia. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है एशिया की भाषा और संस्कृति का गहन ज्ञान रखने वाले लोग। सेकंड है मुंशी, a person who can read, write and teach Persian. Munshi कौन होते हैं? ऐसा व्यक्ति जो फारसी पढ़ना, लिखना और पढ़ाना जानता हो। थर्ड है vernacular, a term generally use to refer to a local language और dialect as distinct from what is seen as the standard language. In colonial countries like India, the British use a term of mark the difference between the local languages of everyday use and English, the language of the imperial masters. तो वर्नाकुलर शब्द का यहाँ मतलब है, ये शब्द आमतौर पर मानक भाषा से अलग किसी स्थानीय भाषा या बोली के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। भारत जैसे औपनिवेशिक देशों में अंग्रेज जो है वो रोज़मर्रा यानी कि डेली इस्तेमाल, अ, जो है इस लैंग्वेज को करते हैं, इस भाषा को करते हैं और साम्राज्यवादी शासकों की भाषा अंग्रेजी के बीच फ़र्क को मार्क करते हैं, ठीक है। तो इस शब्द के लिए वो वर्नाकुलर यूज़ करते हैं। So let's start the topic grave error of the East. From the early 19th century, many British officials began to criticize the Orientalist version of learning. यानी कि 19वीं सदी की शुरुआत से ही बहुत सारे अंग्रेज अफसर शिक्षा के प्राच्यवादी दृष्टिकोण की आ-, आलोचना करने लगे थे। They said that knowledge of the East was full of errors and unscientific thought. Eastern literature was non-serious and light-hearted. क्या मतलब हुआ इस लाइन का? उनको, उनका जो कहना था कि पूर्वी, अ, जो समाजों का ज्ञान है ना, यानी कि ईस्ट, ईस्टर्न साइड जो, अ, लोगों का जो समाज है उनका ज्ञान वो क्या है, वो त्रुटियों से यानी कि मिस्टेक से भरा हुआ है और वो अनसाइंटिफिक है। So they argued That it was wrong on the part of the British to spend so much effort in encouraging the study of Arabic and Sanskrit language and literature. तो उनके मुताबिक क्या था कि पूर्वी साहित्य गंभीर और सतही था, इसलिए उन्होंने यह कहा, यह दलील दी, आर्ग्यू किया कि अंग्रेज़ों को अरबी और संस्कृत भाषा व साहित्य के अध्ययन को बढ़ावा देने पर इतना खर्चा नहीं करना चाहिए। James Mills was one of those who attack the Orientalist. ठीक है, जेम्स मिल्स जो थे वो क्या थे? वो इन लोगों पे हमला करने वाले लोगों में से थे। ठीक है, अब हमला यहाँ पर अटैक या किसी को मारने से नहीं था, मतलब ये था कि उनकी गलतियों को बताने वाले थे। The British effort, he declared, should not be to teach that native wanted or what they respected in order to please them and win a place in their heart. उनका विश्वास था कि अंग्रेज़ों को देशी जनता को खुश करने और उसका दिल जीतने के लिए जनता की इच्छा के हिसाब से या उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते हुए शिक्षा देनी, शिक्षा नहीं देनी चाहिए। The aim of education ought to be to teach what was useful and practical. उनकी राय में शिक्षा के जरिए उपयोगी और व्यवहारिक चीज़ों का ज्ञान दिया जाना चाहिए। So Indian should be made familiar with the scientific and technical advances that the West had made rather than with the poetry and sacred literature of the Orient. अब इसलिए भारतीयों को पूर्वी समाजों के काव्य, काव्य मतलब लिटरेचर, ठीक है, और धार्मिक साहित्य की बजाय ये पढ़ाना, पढ़ाया जाना चाहिए कि पश्चिम ने किस तरह की वैज्ञानिक और तकनीकी सफलताएँ हासिल कर ली हैं। ठीक है, by the eighteenth, by the eighteenth eighties the attack on the Orientalist became sharper, यानी कि 1930 के दशक तक प्राच्यवादियों का विरोध और तीखा हो गया था, मतलब वो ज़्यादा इस पे जो है वो अटैक करने लगे थे, बोलने लगे थे। One of the most outspoken and influential of such critic of the time was Thomas Babington Macaulay. तो थॉमस बेबिंगटन मैकाले इन आलोचकों में सबसे मुखर और प्रभावशाली विचारक थे। He saw India as an uncivilized country that needed to be civilized, यानी कि वह भारत को असभ्य देश मानते थे जिसे सभ्यता का पाठ पढ़ाना जरूरी था। No branch of Eastern knowledge according to him could be compare to what England had produced. जिसे सभ्यता का पाठ पढ़ाना जरूरी था। मैकाले के मुताबिक पूर्वी ज्ञान की कोई भी शाखा इंग्लैंड की प्रगति के समकक्ष नहीं थी। ठीक है, मतलब क्या था, कंपेयर नहीं कर सकते थे। Who could deny, declared Macaulay, that a single shelf of a good European library was worth the whole native literature, whole native literature of India and Arabia. यानी कि मैकाले का कहना था कि अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय का केवल एक खाना ही भारत और अरब के समूची देशों के साहित्य के बराबर है। He argued that the British government in India stop wasting public money in promoting Oriental learning for it was of no practical use. उनका तर्क ये था कि भारत में ब्रिटिश सरकार को प्राच्यवादी ज्ञान पर सरकारी पैसा बर्बाद नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। With great energy and patience Macaulay emphasised the need to teach the English language. अब क्या है, गहन ऊर्जा और आवेशपूर्वक मैकाले ने अंग्रेजी भाषा सिखाने की ज़रूरत पर जोर दिया, मतलब वो अंग्रेजी भाषा सिखाना चाहते थे। He felt, उन्होंने महसूस किया, that knowledge of English would allow Indians to read some of the finest literature the world had produced. यानी कि उनका मानना था कि अंग्रेजी के ज्ञान से भारतीयों को दुनिया की श्रेष्ठतम साहित्यिक कृतियों को पढ़ने का मौका मिलेगा। It would make them aware of the development in Western science and philosophy. यानी कि यहाँ के लोग पश्चिमी विज्ञान और दर्शन के क्षेत्र में हुए विकास से भी अवगत हो पाएँगे, उनको पता चल पाएगा कि क्या-क्या विकास हुआ है। Teaching of English could thus be a way of civilizing people, changing their taste, values and culture. यानी कि इस प्रकार उनका कहना था कि अंग्रेजी पढ़ाना लोगों का सभ्य बनाने, उनकी रुचियों, मूल्यों और संस्कृति को बदलने का रास्ता हो सकता है। Following Macaulay minutes, the English Education Act of 1835 was introduced. यानी कि मैकाले के मिनट्स, ठीक है, के आधार पर 1835 का अंग्रेजों का शिक्षा अधिनियम पारित किया गया। ठीक है, किस सन में मैकाले के मिनट्स का जो था एक्ट वो पारित किया गया था, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए किस सन में। The decision was to make English the medium of instruction for higher education and to stop the promotion of Oriental institution like the Calcutta Madrasa and Banaras Sanskrit College. तो अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ये फैसला लिया गया कि अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम बनाया जाए और कलकत्ता मदरसे तथा बनारस संस्कृत कॉलेज जैसे प्राच्यवादी संस्थानों को प्रोत्साहन ना दिया जाए। हम्म।
These institutions were seen as temple of darkness that were falling of themselves to into decay. उनका ये मानना था कि जो ये मदरसे और जो ये इंस्टीट्यूशंस हैं वो क्या हैं, अपने आप क्षरण का शिकार होते जा रहे अंधकार के मंदिरों का उन्होंने नाम दिया। ठीक है, किस टाइप के मंदिरों का नाम दिया इन इंस्टीट्यूशन को? Temple of darkness that were falling of themselves into decay. English text book now begin to be produce for school. तो उसके बाद में फिर क्या हुआ कि अब स्कूलों के लिए भी अंग्रेजी जो पुस्तकें थी वो प्रिंट होने लगी थी, बनने लगी थी। ठीक है, तो अब हम यहाँ पर इसको देख लेते हैं क्या लिखा है। लैंग्वेज ऑफ वाइस यानी कि ज्ञानियों की भाषा। Emphasising the need to teach English, Macaulay declared, all parties seem to be agreed on one point that the dialect commonly spoken among the natives of India contain neither literary nor scientific information and are moreover so poor and rude that until they are enriched from some other quarter it will not be easy to translate any valuable work into them. तो अंग्रेजी पढ़ाने की ज़रूरत पर जोर देते हुए मैकाले ने ये कहा कि सभी पक्ष इस बात पर सहमत दिखाई देते हैं कि भारत के देशी लोगों द्वारा आमतौर पर बोली जाने वाली बोलियों में ना तो साहित्यिक जानकारियाँ होती हैं और न ही वैज्ञानिक। इसके अलावा ये बोलियाँ इतनी दरिद्र और रूखी हैं, यानी कि इतनी रूड और गरीब हैं कि अगर किसी और स्रोत से इनको समृद्ध बनाया जाए, है ना, इनको एनरिच किया जाए तो ना बनाया जाए तो किसी भी मूल्यवान कृति का उनमें अनुवाद भी नहीं किया जा सकता। यानी कि इसका अनुवाद करना, इसका ट्रांसलेट करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो ये हमने इस जो हमारा टॉपिक था हमने इसके अंदर पढ़ा। इसके बाद है एजुकेशन फॉर कॉमर्स। तो इसके अंदर क्या है, एजुकेशन यानी कि शिक्षा, फॉर कॉमर्स यानी कि व्यवसाय के लिए। In 1854 the court of directors of the East India Company in London sent an educational dispatch to the governor, governor general in India. यानी कि अठारह सौ चौवन में ईस्ट इंडिया कंपनी के लंदन स्थित, स्थित कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने भारतीय गवर्नर जनरल को शिक्षा के विषय में एक नोटिस भेजा। क्या नोटिस भेजा? इशूड बाय चार्ल्स वुड। किसके लिए इशू किया? चार्ल्स वुड के लिए किया। The president of the board of control of the company.
It has come to be known as the Wood's Dispatch. क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब हुआ कि कंपनी के नियंत्रण मंडल के अध्यक्ष चार्ल्स वुड के नाम से जारी किए गए इस संदेश को वुड का नीति पत्र यानी कि वुड्स डिस्पैच के नाम से जाना जाता है। किसको वुड का नीति पत्र के नाम से जाना जाता है? कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। Outlining the educational policy that was to be followed in India, it emphasized once again the practical benefits of a system of European learning as opposed to Oriental knowledge. क्या मतलब हुआ इसका? इस दस्तावेज में भारत में लागू की जाने वाली शिक्षा नीति की रूपरेखा स्पष्ट करते हुए एक बार फिर दोहराया गया कि प्राच्यवादी ज्ञान के स्थान पर यूरोपीय शिक्षा को अपनाने से कितने व्यवहारिक लाभ प्राप्त होंगे। One of the practical use the dispatch pointed to was economic, यानी कि इस दस्तावेज में यूरोपीय शिक्षा का एक व्यवहारिक लाभ आर्थिक क्षेत्र में बताया गया था कि European learning it said would enable Indians to recognize the advantage that flow from the expansion of trade and commerce and make them see the importance of developing the resources of the country. क्या मतलब हुआ इस लाइन का? इसका मतलब हुआ उनके मुताबिक यूरोपीय शिक्षा के माध्यम से भारतीयों को व्यापार और वाणिज्य के विस्तार में होने वाले लाभों को समझने और देश के संसाधनों के विकास का महत्व समझने में मदद मिलेगी। Introducing them to European way of life would change their taste and desire and create a demand for British goods, for Indians would begin to appreciate and buy things that were produced in Europe. यदि उन्हें यूरोपीय जीवन शैली से अवगत कराया गया तो उनकी रुचियाँ और आकांक्षाओं में भी बदलाव आएगा और ब्रिटिश वस्तुओं की मांग पैदा होगी, यानी कि डिमांड होगी फिर, क्योंकि तब यहाँ के लोग यूरोप में बनी चीज़ों को अपनाना और ख़रीदना शुरू कर देंगे। आई होप कि आपको ये जो टॉपिक था वो क्लियर हुआ होगा, समझ आया होगा। और मुंशी वर्नाकुलर एक्ट ओरिएंटलिस्ट आपको समझ में आया कि नहीं आया, ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.